नमस्कार, welcome फिर से भारत के सभी विद्यार्थियों के लिए एक और बड़ी खबर है। आज हो चुकी है 17 फरवरी और 17 फरवरी को एक नया विज्ञापन जारी हो चुका है। जी हाँ, अगर आप इसरो के अंदर करना चाहते हैं और इसरो की नई भर्ती देखना चाहते हैं तो 10वीं, 12वीं और आईटीआई के साथ और डिप्लोमा के साथ आप देख सकते हैं भारत की काफ़ी अच्छी भर्ती। जी हाँ, ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और आप लोग इसकी तैयारी कर रहे हैं, अच्छी बात है। अगर नहीं कर रहे हैं तो और करना चाहते हैं इसमें नौकरी तो फॉर्म भरना शुरू कर दें, क्योंकि इसके अंदर टेक्नीशियन, लैब असिस्टेंट और फायरमैन ऐसे कई अन्य पद हैं जिसमें आप लोग आवेदन करके एक अच्छी पोस्ट के लिए नौकरी कर सकते हैं। आज इसी वैकेंसी के बारे में बात करूंगा, कोई भी डाउट हो तो आप हमें पर्सनली message कर सकते हैं। ये देखिए, विज्ञापन की बात करें तो करीबन एक पूरा विज्ञापन आप लोगों के पास 20 पेज का पूरा विज्ञापन दे रखा है। आवेदन की बात करें तो ये ऑफिशियली साइट है, यहाँ से करंटली जो भी ओपनिंग आवेदन प्रक्रिया शुरू है उसके बारे में बात अपन करेंगे। विज्ञापन की बात करें तो यहाँ से विज्ञापन भी आप लोग देख सकते हैं। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं आज की इस अपडेट की। 10 फरवरी को इसरो ने एक छोटा सा विज्ञापन जारी किया गया है जिसमें रिक्रूटमेंट है। भारत के महिला पुरुष सभी को यहाँ पे इनवाइट किया गया है। करीबन 244 पोस्टों पे आवेदन प्रक्रिया होने वाली है, जिसमें M Tech, B Tech, diploma, technician ऐसी कई अन्य पद आप लोगों को देखने को मिलेंगे। जो आवेदन करना चाहता है वही विद्यार्थी इसमें आवेदन कर सकता है। जैसे इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल की बात करें, आईटीआई, एनटीसी, एनईसी का वैकेंसी ट्रेड होना जरूरी है। 63 पोस्ट इसमें दे रखी है, जबकि इसमें जनरल की 28 है, ओबीसी की 16, एससी की 9 है, एसटी की 5 पोस्ट है इसमें। इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो 13 वैकेंसीज इसमें दे रखी है, जिसमें भी 10वीं 12वीं मैट्रिक के साथ आईटीआई एनटीसी का सर्टिफिकेट होना या ncvt का सर्टिफिकेट होना जरूरी है। जबकि फोटोग्राफर डिजिटल की बात करें तो इसमें भी आईटीआई फीडर वाले विद्यार्थियों की बात करें 17, प्लम्बर की 3 है। इसी तरीके से ट्यूनर, कारपेंटर, मैकेनिकल या मशीनर या वेल्डर्स सबकी वैकेंसीज यहाँ पे दे रखी है। सिंपली मैं बात करूं तो इसमें उन लोगों के लिए इनवाइट है जो ncvt का आईटीआई सर्टिफिकेट कर रखा है। अगर आपने नेशनल अप्रेंटिस कोर्स भी कर रखा है तो भी आप लोग लगाइएगा, क्योंकि आप लोगों को यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग बेनिफिट मिलने वाला है। अब वो जो जिनके पास 10th और 12th ही है वही लोग इसमें आवेदन करना चाहेंगे, तो उनकी भी यहाँ पे वैकेंसीज दे रखी है। अगर आपके पास 3 साल का डिप्लोमा है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस के लिए अप्लाई कर सकते हैं, सिविल मैकेनिकल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये चीज़ें आप लोगों को देखनी होगी। इसमें बात करूँ मैं M A, M com, B com, B S C और एम टेक और बी टेक और डिप्लोमा, फिर I T I, फिर 10वीं 12वीं, यानी कि सब के लिए इसमें पोस्ट ग्रेजुएशन से ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन से 10वीं 12वीं वाले लोगों को भी इनवाइट किया गया है।
अब गाइज इसी के अंदर ये दे रखा है कि आप लोग कौन से कैसे आवेदन करने के बाद किस तरीके से आप लोगों का सिलेक्शन होगा। मैं बता दूं कि सब के अंदर रिटन टेस्ट निर्धारित हो चुका है और ये ऑनलाइन टेस्ट होगा। ये ऑनलाइन ही फॉर्म भर रहे हैं तो ऑनलाइन सीबीटी ही आप लोगों का टेस्ट होने वाला है। इसमें ड्राइवर की भी पोस्ट दे रखी है तो ड्राइवर का भी टेस्ट इसमें होने वाला है। पोस्टों की संख्या क्लियर हो चुकी है। अब बात करते हैं अपन एज के बारे में। अगर आप 18 से 30, 35 या 28 साल के हैं तो आप छप्पन हज़ार से चवालीस हज़ार या इक्कीस हज़ार तक आराम से सैलरी कमा सकते हैं। आईटीआई वाले लोगों के लिए, टेक्नीशियन बी के लिए करीबन इक्कीस हज़ार रुपये हर मंथ की सैलरी रहेगी। रिजर्वेशन की सुविधा 5 से 3, अगर आप 28 के हैं तो 5 साल, 30 के हैं तो 5 साल, यानी कि रिजर्वेशन की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिलेगी। आवेदन प्रक्रिया की बात करें तो 10 फरवरी से इसे ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। 1 मार्च तक आप लोग आवेदन करेंगे तो काफ़ी लंबे समय तक ये चलने वाली है आवेदन प्रक्रिया। आवेदन करने के लिए आपके पास ईमेल, कॉन्टैक्ट नंबर, फोटो और सिग्नेचर होना जरूरी है और आपकी डॉक्यूमेंट्स यानी कि डेट ऑफ बर्थ वाली सर्टिफिकेट्स होना जरूरी है। अपलोड डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या होंगे, देखिए जैसे मैंने बोला था ईमेल, फोटो, साइंस, ये सारी चीज़ें आप लोगों को प-, करनी होगी। अब रही बात पेमेंट की, ये भी आप लोगों को जमा करवाना होगा। S C S T category को दो सौ पचास रुपये, सात सौ पचास रुपये जनरल कैटेगरीज को देना होगा। इस तरीके से नॉन रिफंडेबल फीस है, फिर फीस वापस रिफंड नहीं होने वाले। अलग अलग पोस्ट के अनुसार अलग अलग टेक्नीशियन बी वाले हंड्रेड रुपीज़ देना होगा, जबकि, अ, जिसमें टेक्नीशियन साइंटिस्ट विज्ञापन, अ, वैज्ञानिकों की के करीबन दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फीस देनी होगी। आई होप ये सारी चीज़ें आप लोग समझ चुके होंगे। तो गाइज मैं कहूँगा अगर आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो इसकी करना शुरू कर दें। दो सौ चौवालीस पोस्टों पे एक नई वैकेंसी है, नई पोस्ट है, नई भर्ती है और इसका सिलेबस भी दे रखा है, इसमें रिटन टेस्ट के बारे में बता रखा है, तो सारी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो एक छोटी सी अपडेट थी, आई होप ये अपडेट अच्छी लगी होगी। अब यहाँ से आप लोगों को आवेदन करना है तो फॉर्म सबमिट करने के लिए आप लोगों को इसके कैरियर पे क्लिक करना होगा, उसके बाद में आप लोग यहाँ से सबमिट कर पाएंगे। आई होप ये चीज़ भी आप लोग समझ चुके होंगे। करंट ओपनिंग में जाके यहाँ पे रीड मोर जो भी ओपनिंग है वहाँ पे जाके आप सबमिट करवा सकते हैं। तो एक छोटी सी अपडेट, अगली बार फिर एक और नई वैकेंसी या नई भर्ती की बात करेंगे। थैंक यू, जय हिंद।